तो मैं आज आपको बताऊंगा HP का 15 मॉडल कैसे ओपन करते हैं। आप इस laptop को पहले बैक साइड कर दीजिए, इसके पीछे साइड ऐसे घुमाएंगे, यहाँ पे आपको स्क्रू दिखेगा। सबसे पहले आप इसमें बैटरी निकालिएगा। बैटरी निकालते समय इसमें दोनों साइड में राइट और लेफ्ट में इसके लॉक दिए होते हैं। आप इस लॉक को पहले इसको रिमूव कर दीजिए, मतलब साइड में प्रेस कर देंगे दोनों साइड बाहर साइड में तो निकलेगा। अगर एक साइड निकला और एक साइड का अगर आपने प्रेस नहीं किया तो वो बाहर निकलने में दिक्कत होगा या लॉक टूट जाएगा। अभी देखिए ये मेरा यहाँ पे आपका बैटरी निकल गया। अब दोस्तों इसके नीचे यहाँ पे सब सारे स्क्रू दिख रहे हैं, आपको ये स्क्रू को खोलना पड़ेगा। एक एक करके आप सारे स्क्रू को खोलिएगा, ध्यान से देखिए। ये जो रबड़ के साइड साइड में दिए हुए हैं यहाँ पे भी स्क्रू है। अभी मैं यहाँ पे ये स्क्रू खोलूँगा और यहाँ पे स्क्रू खोल खोलते हैं ध्यान से, स्टार स्क्रू ड्राइवर यूज करिएगा। और इसमें देखिए मेरा ये डीवीडी राइटर निकल गया। ठीक है दोस्तों, अभी ये डीवीडी राइटर निकल गया। अभी हम देखो ये रबड़ की जो ये पट्टी है इसको निकालेंगे। रबड़ की ये पट्टी इसको फ्लैप को निकालेंगे। इसके नीचे स्क्रू लगा हुआ है, इसके चारों तरफ जहाँ जहाँ पे ये रबड़ के लगे सबके नीचे स्क्रू लगा हुआ है, जो बाहर से आपको दिखेगा नहीं कि यहाँ पे स्क्रू लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है। और अगर आप ज़बरदस्ती करेंगे तो ये टूट भी जाएगा। देखिए अब मैं राइट साइड में जो भी उसके रबड़्स के फ्लैप्स हैं उसको निकाल दे रहा हूँ। निकालने पर वहाँ पे उसके नीचे साइड में एक स्क्रू लगा हुआ है, उस स्क्रू को हम वहाँ से खोल देंगे। ठीक है, एकदम हल्के हाथ से आप स्क्रू को घुमाएंगे वो और वो खुल जाएगा। आपको टाइट या कोई भी प्रेशर नहीं देना है, ईज़िली वो खुल जाता है। और उसके बाद में उसको स्क्रू को निकाल दीजिए। ठीक है, अब सारे स्क्रू जो भी होंगे आपके laptop के बैक साइड में, पीछे साइड में, उसको एक एक करके आप उसको निकाल दीजिएगा। ठीक है, अभी स्क्रू निकालने के पर ध्यान रखना कि HP के मॉडल के सारे लॉक्स जो होते हैं बहुत ही प्लास्टिक के लॉक्स लगे हुए होते हैं, आप उसको ध्यान से करिएगा। अब देखिए इससे मैंने बैटरी के नीचे साइड में भी स्क्रू छिपा हुआ है, वहाँ पे भी मैंने लगा दिया, जो कि बैटरी निकालने पे ही दिखेगा। वैसे आपको दिखेगा नहीं कि वहाँ पे स्क्रू लगा हुआ है कि नहीं। वहाँ पे दो स्क्रू लगा हुआ रहता है, एक लेफ्ट साइड में और एक राइट साइड में। ठीक है, अब मैं राइट साइड में स्क्रू को देखो खोल रहा हूँ और वहाँ पे से मैंने वो स्क्रू भी निकाल दे रहा हूँ। ये बॉडी को लॉक करता है, जैसे कि HP के सारे लैपटॉप्स के बॉडी खोलने के अलग-अलग तरीके होते हैं। आप इस तरीक़ों से ध्यान से खोलिएगा दोस्तों, इसमें कोई भी ज़ोर ज़बरदस्ती मत करिएगा, लाइटली हाथ यूज करिएगा। ये स्क्रू धीरे-धीरे आपके सारे रिमूव हो जाएंगे। इसमें प्लास्टिक के लॉक लगे होते हैं, जिसके वजह से आप इसको ध्यान से खोलते समय करिएगा, नहीं तो इसके लॉक टूट जाएंगे। और इसको आप संभाल के रखिएगा। सारे स्क्रू के जो साइज़ होते हैं ध्यान देना, वो सारे स्क्रू के सेम साइज़ होते हैं। अगर कोई भी मिक्स मैच यहाँ वहाँ कोई भी स्क्रू हो गया तो उससे कुछ प्रॉब्लम नहीं है, आप अच्छी तरह से उसको कर सकते हो। अब देखिए मैंने सारे स्क्रूस यहाँ पे निकाल दिया। ठीक है, अभी ये जो रबड़ फ्लैप है इसको मैं रिमूव करता हूँ। इसके नीचे भी स्क्रू लगा हुआ है, जो ऊपर से देखने से आपको दिखेगा नहीं कि वहाँ पे स्क्रू है या नहीं है। कभी-कभी लोग ये सोचते हैं कि यार मैं खोल रहा हूँ सारे स्क्रू दिख गए हैं, लेकिन यहाँ पे नहीं दिख रहे। ये फ्लैप जब निकालेंगे, जो प्लास्टिक का रबड़, उसके नीचे स्क्रू होते हैं। अब ये बॉडी को लॉक करते हैं, जो कि आगे पीछे के बॉडी तक भी रहते हैं, उसके टाइट रहते हैं और पूरे बॉडी को लॉक करते हैं। देखिए यहाँ पे भी मैंने लेफ़्ट साइड में भी जो स्क्रू लगा हुआ है उसको भी मैंने यहाँ पे से निकाल दे रहा हूँ। ठीक है, ये देखिए ये सारे स्क्रू हमने अभी सबसे पहले पूरी बॉडी पर के जितने भी स्क्रू हैं आप सबको ध्यान से उस स्क्रू को निकालिएगा। ठीक है, अभी सारे स्क्रू का ये देखिए ये ओपनर है, ओपनर से आप इसको बॉडी को धीरे धीरे करके खोलिएगा। इसमें प्लास्टिक के लॉक लगे होते हैं, ध्यान से खोलिएगा नहीं तो लॉक टूट जाएंगे। और इसमें कोई ज़बरदस्ती नहीं करना है, राइटली हल्के हाथ से खोलिएगा, धीरे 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 करके वो सारे लॉक आपके वहाँ के प्लास्टिक के खुल जाएंगे। ठीक है, देखिए ये ध्यान से ऐसी इस तरह से हल्के हाथ से इसको ऊपर की तरफ उभारिएगा और मतलब उसको प्रेस करिएगा और वो धीरे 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 सारे लॉक्स को खुल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, देखो ये लॉक मैं खोल रहा हूँ, ध्यान से इसके लॉक खोलिएगा, जो नीचे के पैनल को और उसके ऊपर के पैनल को लॉक किया होता है, प्लास्टिक से लॉक रहता है और इसके वजह से धीरे धीरे वो लॉक खुल जाते हैं। इसको ध्यान से खोलिएगा, इसके लॉक नहीं टूटने चाहिए, नहीं तो बॉडी आपको जब पैक करने जाओगे तो आपको खुला हुआ लगेगा और, और पैनल अच्छी तरह से फिट नहीं होगा, लॉक टूटने के वजह से वो आपको ख़राब दिखेगा दोस्तों। इसी तरह से आप इसी तरह से देखिए ये फ्रंट पैनल के यहाँ पे है, यहाँ पे आप इसको धीरे धीरे इसको क्लीन करिएगा, मतलब उसको लॉक को ओपन करिए, धीरे धीरे बॉडी को पूरा ओपन करते चले जाइएगा। ठीक है दोस्तों, आपके चारों साइड के जितने भी लॉक्स हैं, लॉक्स को धीरे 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 जब भी आप ओपन कर दोगे तो पैनल धीरे से ऊपर आ जाएगा। जब ये ऊपर आ जाएगा तो आप उसको रिमूव करेंगे या ऊपर की तरफ खींचेंगे तो वो हो जाएगा। देखिए ये लॉक है ना, बहुत संभाल के करना है दोस्तों, क्योंकि कभी जो करेंगे उसमें प्रेशर ज़्यादा लगाएंगे तो लॉक्स टूट जाएंगे या इंजिस में भी प्रॉब्लम आता है और उसके KEYBOARD फिट होने में या बॉडी फिट होने में होते हैं। देखिए अभी मैंने इसको रिमूव कर दिया, देखिए ये कैसे मैंने उठा लिया और ये हो गया। अभी इसके नीचे जो भी है देखो ये आपका सब पूरा दिख रहा हुआ है कि इसमें HARDDISK कहाँ पे है, RAM किधर है, FAN किधर है। देखिए ये HARDDISK है आपका, ये देखिए RAM है, RAM यहाँ पे लगा हुआ है, इसका दूसरा स्लॉट खाली है जिसे आप लगा सकते हो। देखिए cooling FAN है यहाँ पे दिख रहा है और ये मदरबोर्ड है और सारे ये सब इसके लॉक इंजिस है आपका यहाँ पे लगा हुआ है। देखिए ये यहाँ पे इसके स्टिप लगे हुए हैं, जैसे कनेक्शन किया हुआ है, सारे सारे कनेक्शंस वगैरह। तो यहाँ पे स्पीकर है, देखो ये स्पीकर है, स्पीकर को आप अच्छी तरह से देख लीजिए। देखिए ये यहाँ पे इसके सारे पार्ट्स सब देखिए। अभी इसको हम ऐसे इसको ऐसे ऐसे ही कि ऐसे ही यहाँ पे इसको फिट कर देंगे, मतलब इसको पैक करना है। अगर आपको पैक करना चाहते हो तो इस तरह से आप इसको पैक कर दिए। इसको आप, आपको मैं बैक करके दिखा रहा हूँ। देखो इसमें सारे लगे हुए हैं, यहाँ पे सब डिज़ाइन लगे हुए हैं, सब एग्जैक्ट उसी पैनल पे बैठना चाहिए। आगे पीछे करेंगे तो वो पैनल टूट जाएगा क्योंकि ये प्लास्टिक का पैनल है। दोस्तों देखिए अभी ये सारे कनेक्शंस हो गए, बोर्ड्स के हो गए, आप देख लीजिएगा साइड्स के इसके जो भी यूएसबी के वगैरह के कनेक्शन होते हैं वो भी अच्छी तरह से देखिएगा। देखिए अब मैं यहाँ पे इसको आपको फिट करके यहाँ पे इसके ऊपर फिर से वापस पैक करके आपको बता देता हूँ कि कैसे फिट करना है। देखिए अभी ये मैंने पैनल वापस वहाँ पे फिट कर दिया। अगर HARDDISK RAM सब आपने समझो चेंज करना है या रिमूव करना है या अपग्रेड करना है, करने के बाद में फिर से इसको प्रेस करिएगा। जैसे ही आप इसको प्रेस करोगे तो ये प्लास्टिक के लॉक किट किट थोड़े से आवाज़ जैसे आएंगे और वो उसमें बैठ जाएगा, लॉक हो जाएगा। लॉक होने के बाद में दोस्तों आप फिर से वापस से जितने स्क्रू आपने निकाले थे उसी स्क्रू को एक एक करके सारे जगह पे फिट कर दीजिए। धीरे धीरे सारे जितने भी कनेक्शंस है, सारे भी स्क्रूस हैं, जहाँ जहाँ से आपने निकाला था वहाँ वहाँ पे फिट करते चले जाइए और ये आपका यहाँ पे फिट हो जाएगा। और इस सारे स्क्रू वहाँ पे टाइट करने के बाद आप एक बार चेक कर लीजिए कि कोई स्क्रू वहाँ पे छूटा हुआ तो नहीं है, वो ध्यान से चेक कर लीजिएगा। इस टिप को अच्छी तरह से लगा दीजिएगा जिससे जिस तरह से कंपनी ने फिट करके दिया हुआ था। और यहाँ पे अभी बैटरी है, इस बैटरी को जिस तरह से आपने निकाला था उसी तरफ से वहाँ पे उसे सिर्फ पुश कर देंगे तो भी वो ऑटोमेटिक इस लॉक में बैठ जाएगा और लग जाएगा। और इस तरह से आपका HP का ये laptop है, जैसे ओपन करना है आप कर सकते हो। दोस्तों मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और आपकी कुछ क्यूरी है तो आप मुझे यहाँ पे कमेंट में ज़रूर लिख सकते हैं, मैं आपका ज़रूर रिप्लाई दूंगा। Thank you दोस्तों।